गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम पढ़ेंगे खेल जहां मैदान वहां। इसके लेखक है ज्ञान चतुर्वेदी जी। यह पाठ उपवाचक है। मेरे घर के सामने एक छोटा सा उबड़ खाबड़ मैदान नुमा भूमि का टुकड़ा है। लेखक कहते हैं, उनके घर के सामने एक उबड़ खाबड़ मैदान नामा भूमि है, जहां प्रतिदिन एक सनसनी खोज टेस्ट मैच हो जाता है। सभी को पता है कि टेस्ट मैच क्या होता है, ट्वेंटी ट्वेंटी या फिफ्टी ओवर्स का। स्कूल के बच्चे की बस आठ बजे आती है। बच्चे सात बजे से ही आकर इस स्थानीय ओवल मैदान में इकट्ठे हो जाते हैं। मैदान का अर्थ है ग्राउंड। यह मैदान पचास साठ फीट चौड़ा और इतना ही लंबा है। पचास साठ फीट चौड़ा है और लंबा। कब खेलते हैं इस मैदान में बच्चे? सुबह आठ बजे से। सात सात आठ बस्ते एक के ऊपर एक रख कर विकेट बना लिया जाता है और ऐसा चौड़ा और ऊंचा विकेट रिकॉर्ड बुक में दर्ज होना चाहिए। ऐसी भूमिकाएं विकेट होने पर भी यहाँ किसी को क्लीन बोल्ड से आउट करना कठिन है, क्योंकि वहाँ पर बाल बस्ते से टकराई या नहीं, इस पर बच्चे कभी एकमत नहीं होते, मतलब उनसे सहमत नहीं होते। खूब झूम झटकी के बाद कोई मान जाए तो बात अलग है, कैच आउट मानना पड़ता है। वैसे उसमें भी कई बार इस बात पर लड़ाई होती है कि बाल बहुत तेज़ करी थी और ऐसी तेज़ बॉलिंग करना कहाँ की इंसानियत है। अभी हमारी बारी आने दो तो बताएंगे, फिर ना कहना। इस तरह बच्चों की लड़ाई होती है। और विकेट्स किससे बनाते हैं बच्चे? अपने बैगों से, स्कूल बैग से। स्कूल बैग विकेट बनाएंगे तो वहाँ पर आउट होने का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। अगर वह नहीं माने तो उन्हें कैच आउट करार करार दिया जाता है। इस तरह बच्चे धूमधाम लड़ते हुए सुबह सवेरे मैदान में खेलते थे। सबसे पहले दो टीमों का चयन होता है। चयन का अर्थ है सिलेक्शन। बच्चे अधिक है इसलिए यह करना पड़ता है। अगर पंद्रह से ज़्यादा हो तो टीम दो बनते हैं। जो ज़्यादा टाइप के बच्चे हैं, उम्र में कुछ बड़े हैं तथा काटी से मजबूत है, वे चयन करते हैं। मतलब इस तरह के बच्चे सेलेक्ट करते हैं कि टीम को जो तगड़ा हो, बलवान हो और ऊंचा हो।
इस दौरान दूसरों को चू चपाट की हिम्मत नहीं पड़ती। चू चपाट का अर्थ है बोलने की हिम्मत नहीं पड़ती। चयन करने वाले पहले अपने यार दोस्तों को ले लेते हैं। जो सेलेक्ट करते हैं टीम को, पहले अपने दोस्तों को टीम में ले लेते हैं, फिर पड़ोसियों को, फिर एक दो अच्छा खेलने वालों को भी। वे स्वयं तो टीम में आते ही हैं और इस बात में वे राष्ट्रीय चयनकर्ताओं से दो कदम आगे हैं। उस बच्चे का स्थान तो खैर टीम में पक्का है ही है, जो बल्ला तथा गेंद लाता है। जिसके पास बॉल और बैट होता है वो कंपलसरी टीम में होता है। कई बार यह जिद करके कप्तान तक बन जाता है, कैप्टन मतलब टीम का लीडर बन जाता है। बात नहीं मानी तो वह अगले दिन बैट नहीं लाएगा। सब देखना पड़ता है चयनकर्ताओं को। इस चक्कर में कुछ अच्छा खेलने वाले बच्चे बाहर रह जाते हैं, क्योंकि उनके पास ना ही बैट बॉल होता है और ना ही वे बलवान होते हैं। ये बाहर रह जाने वाले हल्ला करते हैं, कंकड़ मारते हैं और बार बार चिल्लाते हैं कि चलो चलो बस आ गई। उनमें से एक आध दो अंपायर बन दिया जाता है और जो गुस्से में किसी को भी आउट दे देता है। यदि आउट करने के लिए बहुत हुल्लड़ मचा तो वह अपना बल्ला वापस ले लेता है। तब उपा अंपायर अपना ही निर्णय रद्द कर देता है। अगर उसे आउट करे जिसके पास बल्ला और बॉल हो तो वह गुस्से में आ जाता है और अपना बॉल लेकर चले जाता है। तो ऐसे समय पर अंपायर उन्हें आउट भी नहीं कर सकता। मैदान के उत्तरी छोर पर कुछ शेडनुमा गैरेज बने हैं, जिनकी छत पर अगर बॉल चली गई तो खेल न केवल बहुत देर तक बंद रहता, बल्कि उस बल्लेबाज की हैसियत, उम्र, स्वास्थ्य के हिसाब से ही पिटाई तक की जा सकती है। क्यों? क्योंकि उसने बॉल को गैरेज के ऊपर मार दिया हो, ग्राउंड के बाहर मार दिया हो। गैरेज में सीढ़ियाँ नहीं है, सो छत में गेंद उतारना कठिन तथा कलापूर्ण है। यह हर बच्चे के बस की बात नहीं है। जो चढ़कर निकाल लाता है उसे अतिरिक्त चार रन मिलते हैं। जो टीम का लड़का उसे चढ़कर ले आता है उसे एक्स्ट्रा फोर रन्स दिया जाते हैं। और जिस बल्लेबाज ने मारकर फेंकी है उसे आउट माना जाता है। मैदान के दक्षिणी छोर मकान है, जहां मैं कमेंटेटर की मुद्रा में प्रतिदिन बैठता हूँ।
पूर्वी छोर एक बाग है जिसमें चली जाने पर गेंद प्रायः खो जाती है और जिसके खिलाड़ी की गलती से गेंद खोई वह टीम पराजित मानी जाती है। जो गेम को गेंद को घुमा देता है वह टीम हार जाती है। इसी मैदान में यहाँ वहाँ कुत्ते, बकरियाँ, गायें और भैंस बैठी लेटी या टहलती रहती है। जब किसी बच्चे से कैच गिर जाता है या गेंद हाथ से निकल जाती है तो वह इन चौपहियाओं पर दोष डाल देता है। अगर भेड़ बकरियों के वजह से कैच छूट जाती है तो वह चौपहिया, चौपहिया मतलब चार पैरों वाले जानवरों पर डाल देता है। यह बकरी बीच में आ गई, वरना देखता मैं कैच पकड़ लेता था। इस मैदान पर बाधाओं के अलावा बहुत से गड्ढे भी हैं। गड्ढे मतलब जो मतलब वहाँ पर ज़मीन खोदी गई हो। ज़मीन के इतने से टुकड़े पर इतने सारे गड्ढे मैंने कहीं नहीं देखे। इनके अलावा मैदान पर है थोड़ी सी घास, सूखा गीला कीचड़, पत्थरों के छोटे बड़े टुकड़े, बजरी के ढेर जिन्हें बस स्टैंड बनाने के लिए वर्षों पहले डाला गया था। ऐसी विपरीत परिस्थितियों में भी बच्चे रोज़ सुबह सात से आठ बजे तक मैच खेलते हैं और बहुत बढ़िया खेलते हैं। सब जानते हैं भारतीय क्रिकेट विपरीत परिस्थितियों में भी चमकती है। किरमिच की रबरनुमा टप्पेदार गेंद से जितनी खतरनाक गेंदबाजी कर सकते हैं की जाती है। पहले क्रिकेट की असली कार्क की बॉल से खेलते थे। कार्क बॉल मतलब वो बहुत ही स्ट्रांग होता है, परंतु पिछले महीने ही खतरनाक पथरीले पिच से उतार कर वह गेंद सीधे पीछे की तरह तरफ गई, जहां एक सज्जन झोला लेकर मैदान में थर्ड मैन के आसपास से निकलकर बस पकड़ने के लिए लपके जा रहा था। मतलब सुबह सुबह ऑफिस के लिए वो जा रहा था। वे झोले के साथ ही गिर पड़े। गेंद सिर पर लगी थी। सारे बच्चे बस्ते लेकर भाग गए क्योंकि वह आदमी घायल हो गया था। और अगले दिन भी उधर नहीं फटके, मतलब मैदान में खेलने के लिए कोई नहीं गया। स्कूल बस भी खाली गई क्योंकि उस आदमी को बहुत मार पड़ी थी।
बाद में धीरे धीरे सब कुछ फिर पूर्ववत शुरू हो गया। परंतु तय किया गया कि किरमिच की गेंद से खेलेंगे। वे सज्जन अभी भी दूसरा झोला लेकर इसी मैदान से निकलते हैं। पहल, पहले वाला झोला किसी ने उस दिन मार लिया था। झोला का अर्थ है बैग। जब वे बेहोश होकर गिर गए थे। बच्चों को उन्होंने माफ़ कर दिया था। खिलाड़ियों का चयन होने और दो टीम बनने में ही रोज़ाना सवा सात बज जाते हैं। आठ बजे स्कूल बस आ जाती है। पैंतालीस मिनट में शेष बचते हैं और दोनों टीमों को बैटिंग करनी होती है। दोनों की एक एक पारी होती है। कैसे होगा? पर हो जाता है। पैंतालीस मिनट में ही छक्के से लेकर रन आउट तक सब कुछ संपन्न हो जाता है। अपने आप को कपिल देव समझते हैं और मारने वाला बॉलर लंबे रन अप की गुंजाइश छोटे से मैदान में ना होने के कारण दूर सड़क से दौड़कर आता है और बॉल अनाप शनाप फेंक देता है। गेंद पिच के गड्ढों से टकराकर आप ही आप leg break, bumper, googly, outswinger इत्यादि कुछ भी हो सकती है तुरंत, परंतु क्रेडिट बॉलर को ही पूरे मिलता है। क्या बॉल काटी यार, मान गए, कितने विकेट लिए तूने? मैंने तो आज सात विकेट लिए। बच्चे 45 मिनट में सात विकेट निकाल रहे हैं और माँ बाप है कि कहाँ से फाड़ लाए यह पैंट, कल से खेलो, खेले तो खबरदार टांगे तोड़ दूंगा। क्योंकि खेलों में कभी कभी कपड़े भी फट जाते हैं, पर बच्चे निरुत्साहित नहीं होते, वे सारा रिस्क लेकर भी लगे रहते हैं। बॉलिंग यानी गेंदबाजी चल रही है। खतरनाक मैदान में यहाँ वहाँ हाल, कपिल, मार्शल और एंडी रॉबर्टसन बिखरे पड़े हैं। टीम का हर बच्चा गेंद करना चाहता है, लड़ते हैं सब। अब मैं ही करूँगा। अरे अभी पांच ही बॉल तो हुए हैं, उल्लू उल्लू मत बना मुझे, आठ कर चुका है तू, जा जा। लड़ते हैं आपस में। फिर तब तय होता है कि सभी एक एक ओवर मिलेगा और जल्दी गेंद करनी होगी। लंबा रन अब नहीं चलेगा क्योंकि बस आने वाली है। सब बॉलिंग करते हैं। सभी किरमिच की घिसी पिटी बॉल को स्कूल की सफ़ेद पैंट पर रगड़ते हैं। सबकी गेंदबाजी सफल तथा तेज़ है।
पिच के गड्ढे, पत्थर, उतार चढ़ाव वाली सतह सबकी बराबर मदद करते हैं। सनसनीपूर्ण गेंदबाजी चलती रहती है। इसका तात्पर्य यह है कि कदापि नहीं कि बैटिंग झोल खा रहे हैं, नहीं, कभी नहीं। बल्लेबाजों के तेवर तो देखते ही बनते हैं, मतलब बैटिंग करने वाले। उनमें हर बच्चा अपने को गवास्कर या कपिल समझे बैठा है। घुमाकर मारो, यहाँ बल्लेबाजी का यही सिद्धांत है। कैसी भी गेंद आए या परिस्थिति हो, मारो घुमा के। यह सिद्धांत सफल भी हो जाता है। जिसका बल्ला गेंद से लग गया, चौके से कम नहीं जाती गेंद। चार कदम पर ही तो चौके की सीमा रेखा है। सारे बच्चे चौका लगा लेते हैं। किरमिच की गेंद उछलती बहुत है, सो छक्के भी सभी लगा डालते हैं। मिनटों में स्कोर पचास सौ पहुंचता है। आज मैंने तीस बनाए, मैंने भी और मैंने भी। सभी खुद बनाते हैं, परंतु पारी बीस मिनट में समाप्त। पारी मतलब बैटिंग। फिर दूसरे आते हैं, वे भी बनाते हैं। एक बच्चा स्कोर याद रखता जाता है। मौखिक स्कोर बोर्ड पर किसी को भरोसा नहीं, इसलिए हर बच्चा अपने स्कोर खुद भी याद करता जाता है। मौतिक मत, मौखिक मतलब ओरल। इसी चक्कर में सब घालमेल हो जाता है। मतलब ओरली अगर बोर्ड पर लिखें तो स्कोर याद रहेगा, अगर मन में याद रखेगा तो वो तो गायब हो जाएगा, कभी ज़्यादा बोलेगा या तो कभी कम। बाद में सभी झगड़ते हैं कि असली स्कोर क्या रहा। कोई नहीं मानता कि कौन जीता। दोनों टीम जीत का दावा करती है, झगड़ा होता है, सभी शामिल होते हैं इसमें, वे भी जो खेल नहीं रहे थे। हंगामा हो जाता है और सब एक दूसरे को कहते हैं कि देख लेंगे बेटा, हमेशा बेईमानी करते हो तुम। हाँ करते हैं, कर ले क्या करेगा, घास किसी और को देना। तभी बस आ जाती है और सारे बच्चे जो लड़ रहे थे हंसते खेलते हल्ला करते हुए अपने अपने बस्ते विकेट से निकाल कर बस की तरफ बेतहाश भागते हैं। उस दिन का टेस्ट मैच बिना किसी शिकवे के समाप्त होता है और सभी लोग चले जाते और बस भी बस में बैठकर चले जाते हैं। तो बच्चों, इस पाठ से हमें यह सीख मिलती है कि बच्चों को बच्चों को खेल कूद से ही उनका विकास होता है।
बच्चों को खेलों की आवश्यकता है। पढ़ाई के साथ साथ बच्चों को खेलना चाहिए, तभी उनका शारीरिक और मानसिक विकास होता है। तो बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि आपको यह पाठ समझ में आया हो। धन्यवाद।